जहाँ जहाँ स्वार्थ बुद्धि आ जाएगी वहाँ वहाँ दुख का जन्म हो जाएगा। और जब सुख बुद्धि स्वार्थ बुद्धि नहीं होगी तो दुख का कोई कारण ही नहीं रहेगा। ना आपके पास अपने कोई कारण है दुखी होने के। अपने पास तो दुख बहुत कम आता है। कितना बीमार हो जाते हो, कितनी बार लॉस हुआ है, अपने तो कारण ही दुख के हैं ही नहीं, ना के बराबर। कभी ज़िंदगी में कोई एक आधी हालत आ गई, पर सारे दुख के कारण मन के बनाए हुए हैं। कल्पना ऐसी है, बार बार वो दुखी कर देती है। सोच को सही दिशा नहीं है, बार बार दुख फील होने लगता है। एक्चुअली अगर देखा जाए दुख का जन्म भी नहीं हुआ है। दादाजी का कहना होता था दुख का जन्म भी नहीं हुआ है। और आज आप अपने अनुभव से समझ सकते हो, दुख का अनुभव करो आपकी मर्जी, दुख में सुख मना लो आपकी मर्जी है, हमारे ऊपर बात। हम जैसा अपने को फील करा दें। अब कहते हैं शराब कड़वी होती है, सुना है, चखी तो नहीं है, कहते हैं कड़वी होती है, पर वो कड़वे घूंट भी लोग मज़े लेके पीते हैं। पार्टी होती है खास, कॉकटेल है ना, तो आता है ना आपको दुख में सुख मनाना। घर में करेला इनकार कर दोगे खाने से, कड़वा है नहीं खाएंगे, पर वहाँ तो पी के आते हैं, कहते हैं कड़वी होती है। तो कड़वी है तो क्यों पी रहे हो, ना पियो। पर उस कड़वाहट में भी सुख ढूंढ रखा है। इंसान की प्रकृति बहुत अच्छी है, वो अपने मन को जिस तरफ लगाना चाहता है उसका मन उसी तरफ लग जाता है। अगर वो अपने मन को राम भजन में लगाता है उसको यहाँ भी आनंद आ जाता है। अगर वो अपने मन को किसी सांसारिक विषय में लगाता है उसको वहाँ भी सुख आ जाता है। क्यों आता है? क्योंकि सुख रूप प्रकृति है उसकी, आनंद रूप प्रकृति है उसकी। जैसे ही वो एकाग्र होता है परिस्थिति वहीं छूट जाती है, वो अपने आनंद में आ जाता है।
परिस्थिति बाहर रह गई। जो लोग जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, बॉडी बनाते हैं, है तो पीड़ा, लेकिन वो जब अपने वो देखते हैं ना, शीशे के आगे करते रहते हैं, मसल्स बन रहे हैं, ऐसा हो रहा है, फिर उनको दुख भूल जाता है। दुख तो कई जगह मिलता है इंसान को। एक बच्चे का जन्म होता है, माँ को कितनी पीड़ा होती है, पता नहीं बहत्तर हड्डियां के कितनी कहते हैं टूटे एक साथ, इतनी पीड़ा होती है। लेकिन एक मिनट बाद जब बच्चा गोद में आ जाता है, बेटा हुआ बेटा हुआ, दुख भूल गई। एक मिनट में वो दुख भूल जाता है उसको, और उस पर ममता हावी हो जाती है, क्योंकि अब मन का सारा सुख उस बच्चे में ढूंढ लिया। नहीं तो एक हड्डी टूटे इंसान कितना सतर्क होके चलता है, पर दोबारा तैयार हो जाते हैं बच्चा पैदा करने के लिए। इसका मतलब उसको जो ममता ने सुख दिया उसके एवज में दुख छोटा हो गया उसका। दुख में सुख मनाना हमें आता है, ये मत कहो हमें नहीं आता। दुख में सुख हम अच्छा खासा मना लेते हैं, लेकिन वही है कहीं कहीं पे मन अड़ जाता है, फिर हमें लगता है ये हालत दुख रूप है। अब अगर वो लड़का सोचता, जब वो तीन लोग प्रॉपर्टी नहीं खा गए, मैं खा के मरूंगा क्या, सारी मैं भी नहीं खा पाऊंगा, तो खुश रह सकता था। पर लोभ कहता है कोई और मरने वाला नहीं है, दुखी हो गया। राजा कहता है पता करो खजाना कितना है, गिनती करो आज बैठ के। कई सेवक लग गए, वजीर बैठा साथ। शाम को गिनती करके राजा के पास आए। राजा साहब इतना है, आपकी ग्यारह पीढ़ियां खा लें बैठ के, इतना खजाना है। राजा बेहोश हो गया। सब सोच रहे हैं क्योंकि इतना खजाना है, राजा इसलिए बेहोश हुआ। होश में आया, राजा साहब आप बेहोश क्यों हो गए? कहता है मरो बारहवीं पीढ़ी कहां से खाएगी, ग्यारह तो खा लेंगी, बारहवीं कहां से खाएगी? तो कौन आया बीच में? विकार आता है कोई ना कोई, कहीं काम आता है, कहीं क्रोध आता है, कहीं लोभ आता है, कहीं मोह आता है, कहीं अहंकार आता है। जब कोई विकार बीच में उठ जाता है, परिस्थिति को दुख रूप बना देता है।
हमारी स्वार्थ बुद्धि, सुख बुद्धि हालत को दुख रूप करके हमें दिखा देती है, नजरिया बदल जाता है। हालत अपने आप में ना सुख देने वाली ना दुख देने वाली। वे ऑफ एक्सेप्टेंस, आप किसी भी स्थिति को किस नजरिए से एक्सेप्ट करते हो, मेन चीज वो है। हालत अपने आप में कुछ नहीं है। दूध वाला दूध दे गया ना, ना वो फीका है ना वो मीठा है, नमकीन भी नहीं है मीठा भी नहीं है। आपने उसको जो शेप देनी है। आप पनीर बनाते हो तो उसमें भी दूध डाल देते हो, कई लोग दाल में भी डालते हैं, मखनी दाल बनाएंगे, अब वो दूध टेस्ट नमकीन देगा। मीठा मिला लो, केसर इलायची मिला लो, आपकी मर्जी। अब आप फील करके देखो हालत अपने आप में क्या थी। जैसे दूध अपने आप में कुछ नहीं है, आपने उसको नमकीन बनाया, मीठा बनाया, चोट लग जाए तो हल्दी मिला लेते हो उसमें, हल्दी वाला दूध पियो। सर्दियों में दूसरी हल्दी उबाल के पीते हो। ऐसे कोई भी हालत अपने आप में ना अच्छी होती है ना बुरी होती है। अब मीरा के घर में जब वो चल रही थी कृष्ण भक्ति में, आठ मौतें हुई, कुछ मायके में, कुछ ससुराल में, और एक डेथ बीच में पति की भी हुई थी। आठ मौतें हुई। शास्त्र बताते हैं मीरा ने कहा भगवान ने मुझे आठ सीढ़ियां चढ़ाई। सब हैरान हुए, मीरा ये क्या बोलती हो, आठ सीढ़ियां चढ़ी हो तुम? कहती है आठ बंधन ममता के कटे। उसने नहीं कहा भगवान ने मुझे दुख दिया, मुझे अकेला कर दिया। अक्सर जब कुछ विपरीत आता है तो इंसान को संबंधी याद आते हैं, पर मीरा का एटीट्यूड पहले से ठीक था, इसलिए राणा ने कितने भी जुल्म किए, कुछ किया, मीरा को ख्याल नहीं आया आज मेरे बाबा जिंदा होते, आज मेरा पति बैठा होता तो इसकी हिम्मत ना होती, आज मेरा ससुराल में कोई मेरा पक्ष लेने वाला होता। पहले से नजरिया इतना ऊंचा था, इसीलिए किसी भी विपरीत परिस्थिति से विचलित होके किसी को याद नहीं करती है। और अक्सर आप लोगों का संसार में हिसाब देखो, किसी के घर शादी में जाएंगे तो अपने वाले को रोना शुरू कर देंगे, बस याद आ गई बेटे की, याद आ गई पति की। कहीं और जाएंगे, दुख में जाएंगे, वहां याद करके रोएंगे। मीरा स्थिर चित रहती है, क्योंकि मीरा ने ये माना ही नहीं मेरे पास कोई दुख आया। मीरा ने सीधी सरल एक बात मानी है कि ईश्वर ने मुझे आठ सीढ़ियां चढ़ाई हैं, ये एक एक बंधन काट के सिर्फ मेरे जीवन में कृष्ण का प्रेम, कृष्ण की भक्ति, कृष्ण के लिए भाव, सिर्फ यही जागृत रखें। अब एक्सेप्टेंस हो गया ना, हमने उस स्थिति को किस ढंग से लिया। कभी आपको प्लास्टर होता है, कुछ होता है, उसके बाद डॉक्टर बोलता है फिजियोथेरेपी है तो कष्ट देने वाली, क्योंकि जहां मुड़ता ही नहीं हमारे हाथ पैर, फिजियोथेरेपिस्ट वहां मोड़ डालता है। हम प्रेशर नहीं देना चाहते, वो प्रेशर देता है। पर हम एक्सेप्ट कैसे करते हैं? मेरी बांह चला दी है डॉक्टर ने, अच्छा है, हमने उसको गलत नहीं माना, पैसे भी दिए, दर्द भी सहा। देखो कमाल की बात, पैसा भी देते हैं और मुंह मांगा पैसा लेते हैं, और उसके बाद हम दर्द भी सहते हैं, फिर भी उसको शाबाशी देते हैं। <laughs> वे ऑफ एक्सेप्टेंस हो गया। और क्या हुआ, हम किस चीज को कैसे ले रहे हैं। हेयर कट कराने जाते हो, बाल भी दे आते हो, पैसे भी दे आते हो, लेकिन माना जाता है कि अदरवाइज हम ही अनटाइडी लगेंगे, साफ सुथरे लगेंगे, भाई कटिंग वटिंग कराएं, शेप कराएं बालों की, अच्छे लगेंगे। वरना लगेगा भाई बाल भी दें तुझे, पैसा भी दें तुझे, अब चाहे वो बालों की विग बनाए, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन खुशी खुशी दे आते हो। तो एक्सेप्टेंस ही तो हो गया ना हर चीज का। कहीं शादी ब्याह में जाते हो, खाना ही कुछ नहीं होता, सिर्फ सगन दे के लौट आते हो, पर खुश होते हो, मर्यादा कराए। तो हर चीज हमेशा हमें फ्रूटफुल नहीं होती, हर चीज हमेशा हमें कुछ दे के नहीं जाती, लेकिन कहीं कहीं जो सेल्फ सेटिस्फेक्शन है वो बड़ी चीज हो जाती है। इसी तरह से कोई भी परिस्थिति आती है, हमेशा वो हमारे स्वार्थ पूरे करने वाली हो, सुख देने वाली हो, इस तरीके से मत लो।
लेकिन कुछ परिस्थितियां हमें ऊंचा उठाने वाली, हमें जागृत करने वाली, हमारा स्टेमिना बढ़ाने वाली। फर्क है हर स्थिति में। बच्चे को पैदल चलाते हो, जब चलना सीखता है, कितनी बार गिरता है, माथे पे चटाक पड़ते हैं, चोटें लगती हैं, क्यों सहन करते हो? बच्चे को चलना सीखना है। ईश्वर के मार्ग पर जब चलो, कुछ हालतें, कुछ रुकावटें तो भगवान हटा देता है। जब नया नया कोई चलना सीखता है, बड़े करिश्मे दिखते हैं, वाह भगवान तूने ये कर दिया, वाह भगवान तूने वो कर दिया। कुछ बाधाएं तो भगवान हटाता है। लेकिन जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है और अगर वो ठोकर खा के गिर जाए, माँ एक चाटा और मारती है, देख के क्यों नहीं चलता, सारा दिन गिरता रहता है, आंखें हैं ना, हलचल क्यों करता है। एक समय यहां भी ऐसा आता है कि ईश्वर आपको परिस्थितियों को फेस करने के लिए छोड़ता है। हमेशा ये नहीं होगा। अगर द्रौपदी की लाज बचाई गई, क्राइस्ट को क्रूसीफाई कराया गया, दोनों चीजें दिखा दी गई कि कैसा कैसा हिसाब किताब हो सकता है। आज अगर मिल रहा है, इंसान इसकी खुशी कर रहा है, कल जा भी सकता है, इसके लिए तैयार रहना चाहिए। भाई ज्ञान का मतलब तो यही है ना। आज अगर आप कुछ पा रहे हो, कल खोने पर भी इतने ही नॉर्मल रहना। ये ना हो कल अगर कुछ जाए, कुछ खो जाए, तो फिर आप ईश्वर से उसकी शिकायतें लेके बैठ जाओ, ये होना चाहिए था, ये तो नहीं होना चाहिए था। ये कोई बात नहीं है। समभाव, समत्व योग, इंसान को कुछ मिलता है ना, फिर वो लालची होने लगता है। भले ज्ञान भी अभी सुनते हो आप लोग, पर अपनी प्रकृति देखना, ये मा, माटी का पुतरा कैसे नचता है, देख देख सुन बोल दौड़ियो फिरत है, माया मिले तो गर्व करत है और माया गई तो रोवन लगाता है, लालच बढ़ने लगता है।
ऐसे तो आप कहते हो अच्छा ईश्वर ने दिया, ईश्वर ने दिया तो बस स्टॉप हो जाए ना काम, लेकिन लालच आ जाता है, और देना फिर भगवान, और बढ़ाए ना, और माया इकट्ठी करें ना। सोचने को ये भी सोच सकता था कि अगर मुझे अनवांटेड प्रॉपर्टीज मिल गई हैं, मैं अपना जीवन भगवान के लेखे लगा दूं, वो विचार नहीं आ रहा। विचार ये आ रहा है और कैसे बढ़ जाए। लालच आ गया बीच में, स्वार्थ आ गया बीच में। अब यत्न दूसरी तरफ चल पड़ा। देखो आपकी जेब में अगर पैंतालीस सौ है, आप ये सोचोगे पांच हजार हो जाएगी, है ना, पांच हजार का पैकेट बना लूं, दस हजार का पैकेट बना लूं, पचास हजार की एफडी करवा लूं। अगर तरतालीस है, चवालीस है, चार खर्च लो, चालीस की करा लो एफडी। मन कहेगा नहीं छह जोड़ लूं इसमें, चार घटा लूं, ये नहीं सोचेगा, छह जोड़ लूं ये जरूर सोच लेगा। है कि नहीं लालच वाला काम? लालच थोड़ी थोड़ी देर में उठता रहता है, थोड़ी थोड़ी देर में लोभ की प्रकृति जागती रहती है, ऐसा हो जाए वैसा हो जाए। अभी ये है मेरे पास तिरानवे हजार, बानवे हजार, आठ और मिल जाए, अच्छा दो निकाल ले, नब्बे की एफडी डाल दे, बारह निकाल ले, अस्सी की एफडी हो जाएगी। नहीं पूरे एक की हो जाए ना, काम बन जाएगा। ये प्रकृति है, आपको हमेशा लोभ में डाले रखती है। मच वांट्स मोर, और चाहिए और चाहिए, अभी तो कम है, ज्यादा होता। ईश्वर जब तुम्हारे बिना विचारे भी तुम्हारे लिए करता है, तुम ये नहीं सोचते उसने एक सीढ़ी चढ़ाया है। सोचेगा कोई? समझो आज तुम्हें चार पांच लाख मिल जाए कहीं से, हम कहते हैं इसको पोस्ट ऑफिस में डालो, इंटरेस्ट आएगा, उससे गुजारा कर लो। मन कहेगा नहीं वो तो एडिशनल इनकम हो गई ना। <clears throat> ये नहीं सोचोगे <clears throat> भगवान ने अगर एक इंतजाम कर दिया, चलो बाकी का जीवन प्रभु तेरे लेखे। मन कहेगा वो तो एडिशनल इनकम हो गई। गुरुजी की जॉब लगी कहीं पर, ऑफर लेटर आया, तो दादाजी से मिलने गए। गीता भगवान दादा भगवान कहीं आए हुए थे, मिलने गए। भाई दो दिन बाद हमें ज्वाइन करना है, चलो गुरु का दर्शन कर आए, फिर पता नहीं ऑफिस से छुट्टी कैसे मिलेगी, क्या होगा। गए मिलने तो दादाजी को, गीता भगवान को बताया पहले, भाई ऐसे ऐसे जॉब लग रही है हमारी, दादा को बताओ जाके। अंदर गए, दादाजी ऐसे ऐसे नौकरी लग गई है हमारी, अफसर को बोलो नौकरी रख छोड़े। बोलते कम थे दादाजी, एक्सप्लेन नहीं करते थे अपनी बात, चुपचाप बाहर आ गए। गीता भगवान बोले बताया दादा को? हाँ बताया। तो क्या बोले? वो के अफसर को बोलो नौकरी रख छोड़े, हम समझे नहीं। गीता भगवान बोले उनका मतलब है नहीं करनी, रख छोड़े, अभी नहीं करनी। छह महीने वहीं रख लिया उनको अपने साथ, भेजा ही नहीं वापस। एक साड़ी पहनते थे, एक धोते थे, बोले हम एक साड़ी ले गए थे, एक पहन के गए थे, सोचा कल तो वापस आ जाना है। छह महीने उन दो साड़ियों में गुजारा किया। फिर आए घर। अब घर आए तो मम्मी का थोड़ा मन चला, भाई तुम कर लेती तो अच्छा हो जाता, हाथ खुला हो जाता। गुरुजी बोले देखो मैं कमाने लगूंगी, डैडी खर्चा भेजना बंद कर देंगे, वो बाहर रहते थे, वो कहेंगे अब तो वो ला रही है घर में। बोले तेरी प्रारब्ध में तो उतना ही आएगा ना, जमा करेंगे वो, वहां पे एफडी बनवाएंगे वो, मेरे को तुम घसीट दोगी, मेरी जिंदगी फंसा दोगी, तेरे को क्या मिलेगा। मम्मी बोले हाँ मैं समझ गई, तुम सही कह रही हो, मेरे हाथ में तो वही पैसे आने हैं, खर्चा वही करना है। तो ऐसे करके छुड़ाया अपने को। एक विवेकवान का विचार देखो, अविवेकी का विचार देखो। अविवेकी कहेगा हाथ खुला हो जाएगा, डबल इनकम आ जाएगी। विवेकवान कहेगा प्रारब्ध की रोटी तो वही मिलनी है, फंसने की क्या जरूरत है, क्यों उलझे हम, क्यों ना जीवन भगवान को दे दें। अंतर हो गया ना। एक तरफ लोभ जागता है, कुछ मिलने पर अगर हम ये कह रहे हैं भगवान ने दिया, तो वो जरिया बनना चाहिए भगवान की तरफ बढ़ने का। अगर हम कह रहे हैं भगवान ने ही दिया है, भगवान ने इंतजाम किया है, तो वो जरिया क्या बनना चाहिए? ईश्वर की तरफ हम बढ़ जाएं आगे, ये जरिया बने ना। या ये जरिया बने <clears throat> कि चलो अब इकट्ठा कर लेंगे, अब ऐसा कर लेंगे, अब वैसा कर लेंगे। मन अभी भी <clears throat> चिंतन माया का बहुत करता है।
यहां स्थिति क्यों नहीं बनती? क्योंकि तुम्हारे दिमाग में मैथमेटिक्स चलती रहती है। ये ऐसे जोड़ूंगा, ये ऐसे करूंगा, ये वैसे करूंगा, फिर इधर से बचाऊंगा, इधर से इकट्ठा करूंगा, इसको ये लेऊंगा, इसको ये देऊंगा। मन खाली होता ही नहीं है। थिर मन ब्रह्म, अथिर मन संसार। लेकिन आप देखो आपका शरीर कम कर्म करता है, मन ज्यादा चलता है। शरीर ने तो काम करना है, हो आएगा। मार्केट जाना है समझो, कोई चीज लेनी है आपने, मार्केट जाओगे चार चीज उठा के आ भी जाओगे, लेकिन लेने से पहले कितने वाली लूं, इतने वाली लूं, ऐसे करूं, फिर वैसे करूं, वो जो मेंटल एक्सरसाइज चलती है। अभी कुछ हाथ में आया नहीं, पर मन ने कल्पनाएं भी कर ली, मिलेगा ना फिर उसको एफडी करा लूंगा, नहीं मिलेगा ना मंथली इनकम पे रख लूंगा, मिलेगा ना फिर वो अलग ही जोड़ा करूंगा। शेख चिल्ली का घड़ा, अपना ही पैर मार के घड़ा तोड़ दिया उसने, क्योंकि जा रहा था घी बेचने, पेड़ के नीचे बैठा, घी बेचूंगा, महंगा बेचूंगा, शहर में बेचूंगा, कल्पनाएं चल रही थी। रास्ते में थक गया, पेड़ के नीचे बैठ गया। अब बैठा पेड़ के नीचे तो फिर वही सपने देखा, बिक गया घी, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, और मैं वो पैर पसार के सो रहा हूं, कस के मारा पैर, घड़ा टूट गया, घी सारा मिट्टी में। ये इंसान की प्रकृति, दिमाग चलता रहता है, फ्यूचर प्लानिंग्स। कोई नहीं कहता जो भगवान कराएगा हो जाएगा, करूंगा करूंगा करूंगा। और खुश भी इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि मंसूबे बांध लेता है। अब सारा कुछ उसके अकॉर्डिंग होता नहीं, <clears throat> फिर बहुत अच्छा होने पर भी दुखी, ये तो हुआ ये तो नहीं हुआ, मैं जैसा चाहता था वैसा तो नहीं हुआ। कल भी कोई बात कर रहा था, <clears throat> मैंने कहा दिक्कत है, आप कृपा करो, दिक्कत है तुझे, नहीं अच्छा कमा रहा हूं, ठीक है सब बढ़िया है, पर वैसा नहीं है जैसा मैं चाहता हूं। मैंने कहा वैसा होगा भी नहीं। कहता है क्यों नहीं होगा? जैसे कीचड़ बढ़ती है और कमल बढ़ता है ना, ऐसे ज्यों-ज्यों माया में अपने अकॉर्डिंग होता है, इच्छा और और और। देख लो आप, कभी किराए की दुकान होती है, भगवान एक दुकान दे दे बस, एक दुकान होते ही मन कहता है दूसरी भी हो, तीसरी भी हो, एक शोरूम भी बन जाए, फिर भगवान एक फैक्ट्री भी बन जाए। बढ़ता ही जा रहा है हिसाब, घटा तो किसी का देखा नहीं आज तक, स्टॉप लगाते तो देखा ही नहीं इंसान को कभी। क्योंकि मगरमच्छ होता है ना, अगर वो टांग पकड़ ले फिर वो पूरा निगल जाता है। माया भी ऐसी है, इंसान को निगलती जाती है, निगलती जाती है। एक समय उसकी मौत का इंतजाम हो जाता है, और क्या होगा। ये खेल देखो बैठ के अपने मन का। सुख बुद्धि, स्वार्थ बुद्धि इंसान को ऐसे बांधती है। अच्छा संकल्प नहीं आता कि बहुत जन्म बिछड़े थे माधव, अब यह जन्म तुम्हारे लेखे, ऐसा संकल्प नहीं करेगा। पर संकल्प करेगा और माया बढ़ जाए। मकान बनाऊंगा, एक दुकान बनाऊंगा, फिर सुख से सोऊंगा। तो सुख से तो अभी सो सकते हो, इस चिंतन को छोड़ो, सुख की नींद आ जाएगी। सुख की नींद तुम्हारी बिगड़ी हुई क्यों है? क्योंकि कल्पनाओं में जीते हो, स्वार्थ रखते हो, बार बार सुख का कारण बाहर खोजते हो। सुख स्वरूपोय सुख को ढूंढे, अचरज लखिया ना जाए। हैरानी की बात यह है, जो स्वयं सुख स्वरूप है वो बार बार बाहर से सुख ढूंढने निकल पड़ता है, हाथ कुछ आता ही नहीं उसके, खाली का खाली, फिर वहीं का वहीं, फिर दुखी का दुखी, फिर परेशान का परेशान, पाया कुछ नहीं, खाली का खाली रहा। आसां कदे बंदे दियां होंदियां नहीं पूरियां, आशाएं कभी पूरी नहीं होती हैं, चाहे तुम देश के राजा भी बन जाओ। बोगड़ी वाला था ना, चने वाला, पर वो सोचने लगा मैं बजाजी वाला बन जाऊं, हलवाई बन जाऊं, सुनार बन जाऊं, देश का राजा बन जाऊं। देश का राजा बनने के बाद एक दिन हाथ जोड़े, भगवान मैं चने वाला बहुत अच्छा था, मेंटल पीस तो था, हंसता बोलता तो था, अब तो टेंशन ही टेंशन, चिंताएं चिंताएं। घर वालों से भी सारा दिन झगड़ा, दिमाग में चिंताएं घूमती हैं। क्या करोगे? महीना पार होते देर नहीं लगती, फिर बिल आ गए, फिर तनख्वाहें बांटनी है, फिर फलाना काम करना है। बोझ देखा कितना बोझिल होके जीते हैं। किसने बनाया बोझिल? लोभ की प्रकृति ने। दाल रोटी तो सुख से सब खा ही रहे थे, परेशानी पैदा कर ली अपनी जान को। भटको, दुखी हो, घूमो सारा दिन, कितना अपने लिए काम बढ़ा के बैठ गए सब। विचार करें तो पता चलेगा कि जिंदगी तो बहुत अच्छी बीतती है अगर अपनी आवश्यकताएं कम कर दी जाएं, अगर अपनी ज़रूरतें समेट ली जाएं, नाम की, कीर्ति की, इन चीज़ों की इच्छाएं ना हों, ज़रूरतें लिए समेट डालो। क्या चाहिए? एक झोपड़ी में रहने वाला मजदूर बड़ा खुश है। उनको देखो जब मजदूरी पे जाते हैं, दरवाजा ऐसे उठ के चले जाते हैं। और आप लोगों ने कहीं जाना हो, अलमारियों पे अलमारियों को ताले लगाओ, फिर बेडरूम्स को ताले लगाओ, फिर बाहर दरवाजा सीढ़ियों वाला लॉक करो, फिर गेट लॉक करो, उसके बाद भी कुत्ता और चौकीदार रखो। देखो फिर आजकल वो चल गए सब जगह सीसीटीवी कैमरे, फिर वो लगाओ। ऐसा है क्या जो इतनी ज्यादा सुरक्षा की जरूरत है? इसका मतलब टेंशन तो है ना हर चीज की। जिसको नहीं है वो मजे से चल रहा है, और जिसके पास है उसके रोने का तो कोई अंत ही नहीं है। कितना रो रहा है, कितना दुखी हो रहा है, कितना परेशान हो रहा है, कितना उलझ रहा है, कितना दिमाग में प्रेशर है उसके। क्योंकि हो और पॉजेसिवनेस ना हो ये भी नहीं होता, हो और उसकी चिंता ना लगे ये भी नहीं होता। कहीं भी जाओगे ध्यान पीछे लगा हुआ है, घर छोड़ के आए हैं, घर छोड़ के आए हैं, चोर ना आए, फलाना ना आए। सतयुग का समय कहाँ होते थे ताले?
युधिष्ठिर को बताया गया था कलयुग का लक्षण। बोला घर घर में ताले होंगे। वो हैरान हो गया था, ताला क्या होता है? उनको पता ही नहीं था ताले भी कोई चीज होती है, क्योंकि ताला था ही नहीं। इंसान ना तो लालची था, ना उसके पास इतनी माया थी, ना किसी की नजर होती थी दूसरे की माया पे। वो ताला शब्द सुन के हैरान हुआ था कि ताला क्या होगा ये। बोला देखना कुंडियां बनेंगी, ताला बनेगा। हम लोग छोटे होते थे ना, याद आता जाते थे नानी वगैरह के, तो वो आंगन में ही एक गेट हुआ करता था, वो घूम गोल घूम के कोई भी खोल ले जो आए। हद रात को उसमें एक डंडी अटकाते थे बस, कोई रात को ताला नहीं लगाता था। हद रात को डंडी अटका दी, बस ठीक हो गया। अदरवाइज दरवाजा सारा दिन खुला, कोई भी आता था यूं घुमा के अंदर घुसा चला आता था। आजकल तो पहले आप लोग देखते हो वो लगा रहता है, कंटिन्यूअस चलता है, बाहर कौन आया, नीचे कौन आया, उसकी फोटो आएगी पहले, फिर उससे बात करोगे, फिर नीचे का गेट खोलोगे, फिर ऊपर का गेट खोलोगे। ऐसे लगता है जैसे कैदी रह रहा है अंदर, खुद ही कैदी बन गए और क्या हुआ। और सारा दिन भय। ऐसे हम कहते हैं हमको भय नहीं है, कदम कदम पे तो डर है हमें। कोई घंटी बजा दे तो पहले हमें देखना है कौन है। हम डर में है ना, कहीं तो अंदर इफेक्ट है, डर है, कौन आया, क्यों आया, अननोन लग रहा है। घर से बाहर निकलते हो तो डर है, एक्सीडेंट ना हो जाए फला, तभी तो गाड़ियां वो लेते हो भाई, अगर टक्कर लगे वो गुब्बारा फूल जाए, मेरी छाती बच जाए, लेते हैं ना ऐसी गाड़ियां। क्यों? डर है तुम्हें, बाहर निकलने में भी डर है। तो गुरु नानक साहब की बात सच्ची नहीं होगी कि सारा दिन तुम भय में पड़े हो, भय में जगते हो, भय में सोते हो, जगते हो भय में, हाय राम देर हो गई, सोते हो भय में, भगवान सवेरे उठा दियो। कई लोग चले जाते हैं सोए सोए, डर डर के सोते हो, भाई सुबह उठ जाऊं, ये ना हो हार्ट वार्ट फेल हुआ पड़ा हो रात को, पता ही ना चले, सवेरे उठूं ही ना, डर, क्योंकि कुछ चाहते हो, जीने की आशा। अष्टावक्र गीता में बोलता है जीने की इच्छा तुमसे गलत कर्म भी करवाती है।
ये भी एक बड़ी प्रबल इच्छा है जीने वाली, जीता रहूं और जीऊं, मर ना जाऊं, ये भी देख लूं, ये भी देख लूं, वो भी देख लूं, पोते की शादी देखूं, पड़पोते की शादी देखूं, उसके भी बच्चे देख लूं, इतनी पीढ़ियां देख लूं। जीने की इच्छा। जहां डर है, जहां दुख है, वहां आपने कोई ना कोई स्वार्थ शामिल किया हुआ है, वरना ना डर की गुंजाइश है ना दुख की गुंजाइश है। कहां से आया डर, कहां से आया दुख, कहां से आया? विचार करो। एक छोटी सी चीज देखो, एक लोन ले लो। अब हर महीने का डर पैदा हो गया, किश्त का टाइम आने वाला है, किश्त भरनी है। और भगवान बोलते थे लोन माना लोना, इसको कभी मत लो, ले तो लोगे, कर्ज फिर मर्ज बनेगा, फिर तुम्हारी श्वासों के साथ ही जाएगा ये। क्योंकि एक तो जब आदत पड़ जाती है ना, फिर इंसान सोचता है ये सबसे अच्छा तरीका है। कई लोग टोपियां घुमाते हैं, देखो कर्जों के नीचे कैसे आते हैं, इससे लिया, फिर इसकी किश्त का टाइम आया उसके लिए इससे लिया, फिर इसकी किश्त का टाइम आया उससे लिया, फंसते हैं ना ऐसे। एक बार आदत पड़ जाए कर्ज उठाने की, इंसान मर्ज बना के रहता है उसको। इसीलिए कभी ऐसा कोई काम करना ही नहीं चाहिए। आराम से चलो, सहज चलो, जो तुम्हारी कैपेसिटी है उससे बाहर मत जाओ, क्योंकि ये ऐसा रोग है, चस्का तो लग जाता है, लेकिन एक समय इतने गंदे सर्कल में फंस जाते हैं, हजारों दुश्मन खड़े हो जाते हैं। नहीं दियो जिसका, रोज हम कहानियां किससे सुन रहे हैं, रोज एक ना एक आता है, मेरे घर उसने गुंडे भेज दिए, मेरे पे हमला करवा दिया क्योंकि मैंने देना है। हो गई मुसीबत। समय का कुछ पता नहीं। दादाजी अपना अनुभव बताते थे, बोले मैं इतना होशियार था, लोगों को सलाह देता था खरीद लो, मार्केट तेज हो जाएगी, बहुत प्रॉफिट होगा। कईयों को करोड़पति बना दिया दादा ने, और अपनी बार एक डिसीजन गलत हो गया, सोचा भाव बढ़ेगा, मार्केट गिर गई। एक ही रात में दिवाला निकालना पड़ा और एकदम सड़क पे आ गए।
समय का कुछ पता नहीं। इसीलिए वो सबको बोलते थे बी केयरफुल, लोभ लालच मत करो, संयम से जियो, धीरज से। और तुम कितना कमा भी लोगे, सोने की रोटी तोड़ोगे, रोटी तो वही दो खाओगे, वो भी हराम है उल्टा, समय से वो भी नहीं जाती अंदर, कभी ठंडी खाते हो, कभी कुछ करते हो, फिर किसके लिए? पीछे वालों के लिए। कौन तुम्हें याद करेगा? हर कोई अपने नाम के पीछे भागेगा या तुमको याद करेगा? जरा ये भी सोच लो। काहे की दौड़ है? राजा ने बोला मैं कल जमीन बांटूंगा मुफ्त। बड़ी पब्लिक इकट्ठी हो गई। हाँ जी राजा साहब बांटो। बोला बांटूंगा यूं, सुबह दौड़ लगानी शुरू करो, शाम को सूर्यास्त से पहले आ जाओ, जितना जितना दौड़ आओगे वो सारी जमीन तुम्हारी। लोगों ने दौड़ना शुरू किया। वजीर बोले राजा साहब आज तो बहुत जमीन बट जाएगी। बोले तू बैठ आराम से। राजा ने मजे से खाया पिया, शाम को वापस उस पॉइंट पे पहुंच गया, एक भी नहीं आया। सैनिक दौड़ाए गए, कोई कहां बेहोश पड़ा है, कोई कहां मरा पड़ा है, किसी का क्या हुआ, किसी का क्या हुआ। क्योंकि मन ने कहा अभी तो बड़े घंटे पड़े हैं सूर्यास्त में, और कवर कर, और कवर कर। कोई संयमवान था नहीं कि सोचता चल इतना हिस्सा बहुत है, अरे वो तो आगे दौड़ा जा रहा है, मैं पीछे रह गया हूं, और दौड़ता हूं, और दौड़ता हूं, और दौड़ता हूं। हवस देखिए खत्म ही नहीं होती कभी, बहुत है इंसान के पास, पर दूसरे का देखते ही सोचेगा मेरे पास भी होना चाहिए। औरतों को तुम देखो सोने से कभी पेट नहीं भरता। भगवान बोलते थे औरतों को सोने की खनक और आदमियों को सिक्के की खनक। कौमा से भी उठा दें, बुढ़िया उठ नहीं रही थी, डॉक्टर सारे यत्न कर चुका, सास थी उसकी बहू बोली डॉक्टर साहब अगर आप कहो तो मैं उठा दूं माताजी को, तुम कैसे उठा दोगी? बोला एक बार मौका दो। गई, चार चूड़ियां खनकाई उसके कान में, बुढ़िया उठ, कब बनवाई मुझे बताया क्यों नहीं? कौमा से बाहर आ गई।
बड़ी गहरे तक पहचान है सोने की खनक की, बड़े गहरे तक। और आदमियों को सिक्के और नोट दिखा दो, पता है गट्ठी बिना गिने हुए बता देंगे ये पूरी है कि अधूरी है। इतनी मपी हुई हैं आंखें, इसमें नोट कम लग रहे हैं, जरा गिन लो, ये लग रहा है ज्यादा है नोट, जरा गिन के पेमेंट दो, लग रहा है ज्यादा है। ऐसे आंख से पता लगा लेते हैं, सब खबर रहती है, कितने का डॉलर है, कितने का नहीं है, कितना बढ़ा कितना घटा, सब दिमाग में पड़ा हुआ है। हवस खत्म होती नहीं, कभी भी नहीं होती। आप देखो वो नहीं रखते कई लोग नए नोट, नया पैकेट आ जाए कहीं से, खर्चते ही नहीं कभी। उल्टा उसको शान से खर्चो ना, मार्केट जाने लगो पर्स में डाल के ले जाओ, नए नए नोट दो महाराजा की तरह। मगर उसको नहीं, सेफ में पड़े रहे, सेफ में, सेफ में करेंगे क्या, करेंसी चेंज हो जाएगी, रद्दी हो जाएंगे। सेफ में पड़े रहे। लालच देखो, हर चीज की बीमारी है इंसान को, हर चीज की। शादी ब्याह होता है ना, सेरे डालते हैं सारे, फिर बाद में देखा करो माओ को बैठ के वो सेरे खोल खोल के नोट इकट्ठे कर लेती हैं, नए नए नोट हैं, नए, क्या करोगी, बेटे के सिर पे वारे हुए हैं, वो किसी ने सेहरा डाला है, खाओ खर्चो ना, ये पड़े रहे, नए नोट हैं। माएँ जब वेली हो जाती है ना, बैठ के बंडल बनाती हैं, फिर आराम से खोल खोल के नए नोट सारे सीधे सीधे प्रेस कर करके। अजीब लालच नहीं है। छोटी से छोटी चीज में भी गिरता है इंसान, ये नहीं खाली बड़ी चीज में गिरता है, छोटी से छोटी चीज में भी गिरता है। अजीब बीमारी है। हर जगह ये सुख और स्वार्थ आते हैं बीच में, सुख को दुख में तब्दील करके चले जाते हैं और हमें पता ही नहीं चलता। हम कारण ही बनाते रह जाते हैं, ये इसलिए हुआ, वो उसलिए हुआ, किसी लिए नहीं हुआ, मेरे मन का विचार गलत है। चेंज your thoughts, अपने विचारों को बदलो।
तो कोई है ही नहीं दुख भगवान का बनाया हुआ। अगर समझो आपको सोना पड़ा चार दिन पलंग पे, गुरुजी कहते थे बोलो बीमारी के बहाने भगवान मुझे आराम करवा रहा है, ऐसे मैं आराम करता नहीं, शुक्र है भगवान तेरा, चलो अब आराम कर लूंगा चार दिन। वैसे भी तो बोलते रहते हो मेरी जिंदगी में तो आराम है ही नहीं, चलो बुखार उखार हो गया सो जाओ चार दिन। और अगर सही हो जाते हो, शुक्र है ये शरीर किसी सेवा के योग्य है। लेकिन हमारा कितना विपरीत चलता है। जिस समय बीमार हो उस समय मन करता है मैं उठूं, मैं काम करूं, हाय मैं उठ नहीं पा रहा, मैं संभाल नहीं पा रहा। और जिस समय चलते रहते हो, मेरे को तो बुखार भी नहीं चढ़ता कि मैं चार दिन सो जाऊं। अक्सर आपके शब्द होते हैं कि मेरे को तो बुखार भी नहीं चढ़ता, चार दिन सो जाऊं मैं, इतना सेवा करनी पड़ती है। तो हम दोनों परिस्थितियों में डिससेटिस्फाइड रहते हैं अपने ख्याल के कारण। जबकि अगर अपने ख्याल को बदला जाए, भगवान सारा दिन बिजी रहते थे, हम लोग कभी कहते थे आपको थकान होती होगी, बोले थकान कैसी, हम सोचते हैं शुक्र है हम किसी को प्यार कर सकते हैं, किसी को अच्छी सलाह दे सकते हैं, किसी को जीवन का लक्ष्य दिखा सकते हैं, उसमें भी खुश। और कभी अगर ले चलते थे उनको बाहर कहीं दस पंद्रह दिन नैनीताल आ गए, कहीं आ गए, या पब्लिक को भी नहीं बुलाया, तो भी इतने खुश, बोले यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है, सारा टाइम भीड़ से छूटे, मर्जी की जीवन है, उसमें भी एंजॉय करते थे। मर्जी से उठना, मर्जी से नहाना, मर्जी से खाना, हम कहते थे कितने रिलैक्स हैं। कहीं तो एकदम कड़ा अनुशासन, एक आ रहा है कमरे में से एक जा रहा है, ग्रुप्स के ग्रुप्स मिल रहे हैं, सारा दिन यही होता था। और कहाँ बिल्कुल रिलैक्स, एक को याद भी नहीं करते थे, मजे से बैठ गए, नहीं मन हुआ पूरा दिन उठे ही नहीं, खाने के लिए भी जगाया, थोड़ा बहुत खाया फिर सो गए, नहा धो के दोबारा भी सो गए, लेक के किनारे बैठ गए, आंगन में निकल के बैठ गए। भाई कोई डिसिप्लिन नहीं। अब उसको भी एंजॉय किया, उसको भी एंजॉय किया, भीड़ में भी खुश, एकांत में भी खुश। इंसान को दोनों जगह रोना है, अकेला होएगा तो रोएगा, भीड़ में होएगा तो रोएगा।
बहुत सारे मेहमान आ जाएं घर में तो भी परेशानी, फिर सारे चले गए, दिल ही नहीं लग रहा, अकेले हो गए हैं घर में, ना यूं चैन ना यूं चैन। पर ज्ञानी जहां बैठा है असल में उसका सुख अपने साथ है, तो वो अपने सुख को सब में ढूंढ लेता है, कोई परेशानी नहीं है, हर बात में खुश है। अगर भगवान ने शरीर की प्रारब्ध का इंतजाम कर दिया उसमें भी खुश है। अगर शरीर निर्वाह के लिए उसको करनी पड़ रही है सेवा, उसमें भी खुश है। खाली बैठ के भी खुश है, भाई ये काम करता हूं। कोई सेवा करनी पड़ती है उसमें भी खुश है कि चलो शरीर अपना अपने लायक काम कर रहा है। जिसको सुख बुद्धि नहीं होगी वो हर परिस्थिति में सुख चुन पाएगा। और जब आपके अपने कोई सुख स्वार्थ होंगे ना पड़े हुए अंदर, आप सुख में से भी दुख उठा लोगे। ज्ञानी दुख विच सुख मनावे और अज्ञानी व्यक्ति तो सुख में भी दुख मनावे। उसको कुछ ना कुछ बुरा लग जाएगा, कोई ना कोई बात मन अनुसार नहीं होगी, कहीं ना कहीं इरिटेट हो जाएगा, कहीं ना कहीं उलझ जाएगा, परेशान हो जाएगा अपने आप में। कोई करेगा नहीं परेशान, पर ये कल्पना की सवारी जो है ना, ये बड़ी गंदी सवारी है। कल्पना की सवारी रहती है इंसान की। बैठा बैठा कुछ भी प्लान करता रहता है, बैठा बैठा कुछ भी सोचता रहेगा और समझेगा तो जैसे मैं बढ़िया काम कर रहा हूं, ये ऐसे हो जाए, ये ऐसे हो जाए, वो ऐसे हो जाए, वो वैसे कर लूं। कल्पना, और कल्पना से बड़ा दुख देने वाला कोई नहीं है। अरे कल्पना करनी है, कुछ अच्छी कल्पना करो, ईश्वर के साथ की कल्पना करो, मानसी भक्ति करो, लेकिन कल्पना में सारा दिन संसार संसार चलता रहता है। जवानी सारी गई संग्रह में, बुढ़ापा सारा गया बांटने में। कल भी किसका फोन आया, मैं प्रॉपर्टी कैसे बांटूं, कब बांटूं, जीते जी बांटूं, मरने के, कितनी टेंशन है भैया, छोड़ दो। कूड़े का ढेर जहां पड़ा जमादार ले ही जाएगा, कोई ना कोई ना कोई आग लगा जाएगा, और क्या होगा। सारी जिंदगी माया में मन रखा, कमाया, पति चला गया, बच्चों को स्टैंड किया, क्या क्या किया, सारी जिंदगी माया में मन, बेटों के लिए बना, बेटियों के लिए बना, बहुओं के लिए बना, अब दे दिया सबकी प्रारब्ध का। अब फिर टेंशन है, अब जो मेरा अपना बचा हुआ है, मेरा मकान है, मेरा दुकान है, मेरा जेवर है, मेरी चीजें हैं, अब क्या करूं।
है ना मुसीबत? सारी जिंदगी जोड़ने में मन था, अब बुढ़ापे में बांटने में मन है। मैंने आप बांट देंगे तो आप क्या खाएंगे? अगले तो अपना अपना हिस्सा ले जाएंगे, आपको कोई ले जाएगा नहीं, हमें कौन ले जाएगा? मैं फिर जब आपको कोई ले नहीं जाएगा तो आप खर्चो, खाओ, आप एंजॉय करो, अपना गुजारा औखा चलाती है। घर में ही बगीचा लगाया है, उसमें ही कोई सब्जी उगाती है, कभी कोई फल उगाता है, चलो वही तोड़ ताड़ के अपना गुजारा चला लिया। तुम महाराजा होके जियो, तुम खुश होके जियो। इंसान का दिमाग इन्हीं चीजों में क्यों ये जानता है मुझे इस माया ने सुख नहीं दिया, फिर क्या बच्चों को दे देगा? यही माया बच्चों को सुख देगी, पर बड़ी सेटिस्फेक्शन होती है, मैं दे जाऊंगा उनको काम आ जाएगा, प्रारब्ध में होगा तो काम आएगा। पार्वती प्रसन्न हो गई भिखारी पे, शिवजी के पीछे पड़ गई, देओ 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 इसको, कैसे दूं, क्या करूं, नहीं देओ। बुजुर्ग थे वो, कहती है इनकी ब्रेड में हीरे मोती रख के दे दो। चलो भाई उनको मिला ब्रेड का पैकेट, हीरे मोती हैं उसमें, हाथ लगा के बाहर से ही देखा, बीवी को कहता है इतनी हार्ड ब्रेड हम तो खा नहीं पाएंगे, चलो दुकानदार से बदल लेते हैं। जो भीख में रुपया डेढ़ मिला था वो भी उल्टा दिया कि ब्रेड बदल दे, हमको ताजी दे दे, ये हम खा नहीं पाएंगे। शिव जी बोले ले अब। दूसरे भिखारी के रास्ते में डाल दिया। वो मोड़ पे आते ही कहते हैं हम अंधे की प्रैक्टिस करते हैं, अंधे हो गए तो। वो सारे हीरे मोतियों को कंकड़ समझ के उस पे पैर रख रख के बिना आंख खोले निकल गए बेचारे। कह रहे आंख नहीं खोलनी, यही तो प्रैक्टिस करनी है, कंकड़ों पे भी चले गिरे नहीं। फिर कुछ प्रारब्ध किसी की होगी तो तुम इतनी टेंशन काहे लेते हो भाई? मैंने कहा पड़ी रहने दो, मरने के बाद बच्चे ले लेंगे, छोड़ दो। नहीं सारा दिन ना ध्यान जाता है, ध्यान जाता है। ध्यान क्यों जाता है? क्योंकि ईश्वर का समझा नहीं है। जो दिया हुआ है भगवान का दिया हुआ है, संभालने वाला भी भगवान है। योग और क्षेम का भार किस पे है? भगवान पे है। बस फिर हमें सोच के क्या करना, सोचिया सोच न होवई जे सोची लखवार। और अगर ये सोचने की प्रकृति ना हो तो हम एंजॉय करें हर चीज को।
बड़ी मुसीबत क्या है, सोच में जीवन बीत जाती है, एंजॉय किसी चीज को करते नहीं। भाई आज तुम्हारे पास समय है एंजॉय करने का, खुश हो, एंजॉय करो, हंसो, बोलो, प्रसन्नचित रहो, कुछ मत सोचो, लाइफ को एंजॉय करो। पहले सोचते हैं अभाव थे, ज़्यादातर लोगों की हिस्ट्री पाकिस्तान से आए, फलाने से आए, बड़ी मुश्किल सेट हुए, सारी जवानी ऐसे ही निकल गई। चलो अब सब सेट हो गया, भगवान ने कर दिया। जब बेघरों को घर मिल गए, सारा कुछ वहां छोड़ आए, आज सारा कुछ दोबारा हो गया, कृपा हो गई ना भगवान की। अब हमें कितना प्रसन्न रहना चाहिए। लेकिन अब फिर कोई ना कोई, कोई ना कोई मसला है ही दिमाग में। दिमाग खाली नहीं होता, चलता है सारा दिन। जैसे वो अखबार छप रहा हो ना, सारा दिन प्रिंटिंग प्रेस की तरह दिमाग चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा। और ज्ञानी से पूछो, वो कहता है सोचने लायक कोई सामान समझ नहीं आता, सोचें क्या, क्या सोचें? शरीर के विषय में सोचें, इसकी प्रारब्ध बनी हुई है। माया सोचें, वो ईश्वर गुजारे लायक रोज दे ही रहा है, अच्छा गुजारा चल रहा है। किसकी सोचें? कर्म प्राणियों की सोचें, वो सारे अपने अपने कर्म पूरे किए ही जा रहे हैं, मेरा कोई वास्ता ही नहीं है। जिसके शरीर का जो हिसाब है वो अपना पूरा कर रहा है। फिर अब लाएं कहां से सामान सोचने के लिए? क्या सोचें? सोचने के लिए कुछ है ही नहीं। कोई नफा कोई नुकसान, वो प्रभु अर्पण है सारा, है ही नहीं कुछ सोचने के लिए। जब मेरा ही कुछ नहीं है, और मुल्ला नसरुद्दीन वाला हाल तो हम कर नहीं सकते। उसने इतनी वसीयत लिखवाई, वकील ने बोला ये सब है कहां, कहां कहां है आपकी ये प्रॉपर्टी? कहता मुझे लगा ऐसे लिखवानी होती होगी, है तो कुछ भी नहीं। तो जब हम भी कहते हैं तन मन धन सब तेरा भगवान, तो हमको ये भी टेंशन नहीं किसका कौन लेगा क्या करेगा, अरे सब भगवान ने सोचा हुआ है। जब बिना सोची प्रॉपर्टी आ गई उसके पास, तो उसकी भी तो किसी के पास जाएगी। भगवान प्रेरणा वैसी कर देता है, बैठ जाओ तुम आराम से, भगवान अपने आप ही प्रेरित कर देता है, ये ऐसे कर दे, ये ऐसे कर ले, और ना तो जिसका होगा हक हिसाब अपना ले जाएगा। सोचें तो सोचें क्या, कहते थे ना घर में नहीं दाने और अम्मा चली भुनाने, तो तेरा तो अपना शरीर भी अपना नहीं है, और सोचते पता नहीं किस किस की हो।
शादी कर दी जिन बच्चों की, उनके लिए भी बेटी घर में ऐसे है, बेटी घर में अब जैसे है भाई ठीक है। जब हर चीज का गवर्नमेंट टैक्स लेती है, शादी का भी टैक्स लगता है, ये दुख सुख तो आएंगे, हम क्या करें, करो सेटिंग अपनी, सीधी बात है। नहीं मेरे को बड़ी चिंता है, नहीं मेरे काहे की चिंता है भाई, अपनी प्रारब्ध हर कोई खा रहा है, खाएगा। कभी थोड़ा सा ज्ञान का विचार करो ना, दिल दिमाग खाली हो जाते हैं, फिर इसमें भरता है भगवान का प्यार। लेकिन जब हम खाली नहीं करते अपने को, भगवान का प्यार कहाँ आए? सारा दिन कुछ ना कुछ सोच ही चल रही है, ये करना है, ये करना है। भगवान हंसते थे, बोले एक मरना याद नहीं है, करना सबको याद है। कोई ये नहीं कहता गुरु मैं तेरे दर पे मरने आया हूं। उल्टा SATSANG में भी सोच चलेगी, अभी यहां से उठूंगा फिर ये करना है, फिर ये करना है, फिर इधर जाने का है, फिर उधर आने का है। यहां बैठ के भी यही दिमाग चलाते रहोगे और तुम्हें एक पता भी नहीं। अब सोचो तुम सोच के उठ रहे हो मैं आज होटल जाऊंगा, पर अगर प्रारब्ध का खेल है हॉस्पिटल जाने का, होटल कैसे पहुंचोगे? जहां भगवान पहुंचाएगा। इसका मतलब जब कोई विचार चले, एक विचार दो अपने आप को, जहां भगवान ले जाएगा, जो भगवान कराएगा। भगवान बोलते थे तुम पूड़ी, वो बोलते हो हम आलू बना के जा रहे हैं, आके पूड़ी तलेंगे खिलाएंगे सबको। अब क्या पता तुम घर पहुंचोगे नहीं पहुंचोगे, नाश्ता भी किसी के नसीब का है कि नहीं है पता नहीं। बोले और कुछ नहीं, तेरे आलू में छिपकली गिर जाए, खाने ही नहीं आज, फिर क्या करोगे? पर तुम सेटिंग करोगे, अभी ये किया अभी ये करूंगा। और गीता में स्पष्ट लिखा आसुरी संपदा का लक्षण, कल मैंने ये किया, आज मैं ये करूंगा और कल आने वाले में ये करूंगा। भगवान कहते हैं ये आसुरी संपदा का लक्षण है, हैवानियत का लक्षण है, देवत्व का लक्षण नहीं है। क्योंकि दैविक पुरुष कहेगा मैं सर्व संकल्पों का त्यागी हूं, शरीर भी हुक्म की हवा से चलता है, अपने आप चलेगा। हम कौन है करने वाले? एक चित्त होके कभी ना सोचा कौन है करने हारा, वही सोच लो, एक विचार करके देख लो। आप आप होता प्यारे जो भी हो वनहार है।
और हमारे अंदर थॉट परेड क्यों चलता है? क्योंकि हमारा कोई ना कोई स्वार्थ है, वो हमें मजबूर करता है सोचो और सोचो, फिर ऐसा होगा, फिर वैसा होगा। और दृष्टा होके बैठो, ज्ञानी दृष्टा है, साक्षी है, देखने वाला। राम झरोखे बैठ के सबका मुजरा ले। चल रहा है खेल, मूवी चल रही है। अभी भगवान ने बोला मूवी मूव हो रही है, सीन चेंज हो रही है। कल सीन दूसरी थी, आज सीन दूसरी है। परिवर्तन संसार का नियम है, सब चल रहा है, गोइंग ऑन है खेल ये सारा। बहुत अच्छा है, चलने दो। जो हो रहा है जैसा हो रहा है बहुत अच्छा है। अगर आप अपने को इन्वॉल्व ना करो, आपको कोई बात दुख नहीं देगी, पर आपकी इन्वॉल्वमेंट के कारण आपका दुख शुरू होता है। मैं चाहता हूं, दुख की शुरुआत हो गई। मैं कुछ नहीं चाहता हूं, सब ठीक है, एक्सेप्टेड, हर चीज एक्सेप्ट हो रही है। जो आपको नहीं चाहिए उसको साइड कर दो, उसका चिंतन मत करो। जो आपको अच्छा लग रहा है ठीक है, उसको एक्सेप्ट कर लो, इजी है। टफ बनाया हुआ है खेल, है नहीं। भगवान ने तो तीन जगह से जायदाद दे के खुश करना चाहा, पर वो चौथा भी मरने वाला ही ढूंढ रहा, क्या किया जाए। तो कोई जीते जी भी तो दे सकता है, पर इंसान को अच्छा संकल्प है ही नहीं। वो सोचेगा कोई मर ही जाए तो दे जाए, मरे क्यों, जीता रहे। हो सकता है जीते जी भी तुम्हें प्यार करे, तुम्हें दे, तुम्हें खुश करे, तुम्हारे लिए कुछ सोचे, ये भी तो संभव है। जरूरी मारना है किसी को। सारे दुख इसी तरह के हैं हमारे पास। उस लड़के का कसूर नहीं, सबकी सोच यही है। ऐसी नेगेटिव सोच, ऐसी नीची सोच, और उसी में खुशी ढूंढने में लगे हुए हैं। ये भी कोई नहीं सोचता भगवान की तरफ से मिला, नहीं वो मरा तो दे गया, वो मरा तो दे गया। अरे तो सब भगवान ने खेल बनाया ना। बस फिर जिसने अभी खेल बना के गुजारा चलाया, आगे भी उसके ऊपर है।
सैल पत्थर में जीव पाया तिना भी रोजी दे। भगवान तो पत्थर में भी कीड़े पाल रहा है, पत्थरां विच कीड़े पाल रहा, ऐसा कोई पालनहार नहीं, इतना जबरदस्त वो पालनहार है। तो क्यों आंख रखनी किसी की माया में? आपकी प्रारब्ध आपको भगवान खुद दे रहा है। आंख रखोगे हक पराया नानका, उस सुअर उस गाय। गुरु नानक देव जी ने गाली दिया, जो दूसरे की माया में आंख रखता है तो जैसे हिंदू ने गाय का मांस खाया, मुसलमान ने सुअर खाया, उसकी ये अधोगति होती है। तो हम आंख ही क्यों रखें किसी में? ठीक है।